हेलो क्रिएटर्स, कई बार ऐसे हो जाता है कि आप घंटों की मेहनत करके आपके वीडियोस पे टाइम देते हो, लेकिन वो वीडियोस अपलोड करने के बाद आप देखते हो कि उस पर सिर्फ 10, 15, 20, 25 या 50 व्यूज़ आए हुए हैं। देखो इसके दो रीजंस हो सकते हैं। एक तो आपकी वीडियो आपके राइट ऑडियंस तक पहुंच नहीं रही है, या फिर आपकी वीडियो ऑडियंस के सामने से निकल रही है लेकिन ऑडियंस उसे नोटिस नहीं कर पा रही है, बिकॉज आपके थंबनेल, Title और Description में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो उस वीडियो को क्लिकेबल बनाए। तो वेलकम टू दिस चैनल, और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Title, Description और थंबनेल्स के बारे में। ये तीन एलिमेंट जो होते हैं ना, ये YouTube एल्गोरिदम को समझने में मदद करते हैं कि आपका कंटेंट किस टाइप में है और किस ऑडियंस को दिखाना चाहिए। और अगर इन तीन चीज़ों को आप राइट वे में और इफेक्टिव वे में यूज करते हो ना, तो ये आपके कंटेंट को स्काई रॉकेट कर सकती है, आपको बहुत सारे लाखों में करोड़ों में व्यूज दिलवा सकती है। लेकिन Title, थंबनेल और Description राइट करे कैसे, चलिए शुरू करते हैं Title के साथ। Title यानी कि आपके वीडियो के मेटा डेटा का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। थंबनेल के बाद Title व्यूअर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसको देख के व्यूअर आपके वीडियो पे क्लिक करने वाला है। तो चलिए बात करते हैं इन टाइटल्स को क्लिकेबल बनाए कैसे। टाइटल्स में जो है ना सारे कीवर्ड्स भरने के पीछे मत पड़ो। हंड्रेड कैरेक्टर्स तक का लिमिट है, लेकिन आप सेवेंटी तक का ही यूटिलाइज करना भाई। लेकिन हंड्रेड है तो सेवेंटी क्यों यूज करे, उन तीस कैरेक्टर्स की अपॉर्चुनिटी क्यों मिस करे, वो भी बताता हूँ। देखो दो हज़ार तेईस तक के स्टडी में व्यूअर्स अटेंशन स्पैन जो है ना वो बहुत ज्यादा घट चुका है। आपको व्यूअर्स का जो अटेंशन है ना वो बहुत ही कम टाइम में ग्रैब करना है। लोग बड़े टाइटल्स बिल्कुल भी नहीं पढ़ते। देखो बड़े वीडियोस को वन मिलियन पहुंचने के लिए कई महीने लग जाते हैं या कुछ केसेस में कई साल। व्यूअर्स अटेंशन टाइम जो है वो काफी कम हो चुका है। तो आपके अगर टाइटल्स बड़े होंगे तो उन्हें कोई नहीं पढ़ेगा, लेकिन Title अट्रैक्टिव होगा और छोटा होगा तो वो व्यूअर्स का अटेंशन इमीडिएटली ग्रैब कर सकता है और उस व्यूअर को आपके वीडियो तक लैंड करवा सकता है। और जब साइड में सजेस्टेड वीडियोस आते हैं ना तो आपका बड़ा Title जो है वो पूरी तरीके से पढ़ा नहीं जाता है और छोटे टाइटल्स बहुत ईजिली पढ़े जा सकते हैं। इसीलिए इन टाइटल्स को अंडर सेवेंटी कैरेक्टर्स रखना is a good idea. Titles में ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। आपके जो टाइटल्स है ना वो ऑडियंस के इमोशंस के साथ बेस्ड होने चाहिए। इसका मतलब क्या है, आपके Title में आप एक्साइटमेंट, शॉक, अर्जेंसी या फियर का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप एल्ग्रो के पेज पे अगर वीडियो देखोगे, उसने Title डाला हुआ है ये करना बंद करो, तो लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं देखने के लिए, और उसमें फियर का भी बात है कि भाई क्या करना बंद करो, तो इसलिए लोग उस Title पे इजीली क्लिक करेंगे। मंकी मैजिक का जो सबसे पॉपुलर वीडियो है उसका Title है I spent four days inside India's longest train. अब आपको ये पूरी तरीके से एक्साइटमेंट में डाल देता है कि भाई चलिए देखते हैं इंडियाज लॉन्गेस्ट ट्रेन राइड मतलब कैसे होती है। तो इमोशनल कनेक्ट जो होता है ना वो आपके टाइटल्स में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो सिंपल भाषा में इससे हमें सीखने के लिए मिलता है कि हमें टाइटल्स में कीवर्ड स्टफिंग नहीं करना है। टाइटल्स आपके जो भी है वो सेवेंटी कैरेक्टर्स के अंदर रखने हैं। एंड लास्टली इसमें हमें इमोशनल कनेक्ट देना है। अब बात करते हैं Description के बारे में। देखो Description का सिंपल मतलब है डिस्क्राइब करो कि आपका वीडियो किस बारे में। काफी सारे लोग काफी सारा कीवर्ड स्टफिंग करते हैं, तो आपको इसमें वो करने की जरूरत नहीं है।
आप सिंपल सी चीज़ कर सकते हो, आपका वीडियो किस टॉपिक के बारे में है उसके बारे में डिस्क्राइब करो और बीच बीच में सर्चेबल टर्म्स डालो। अब सर्चेबल टर्म का मतलब क्या है? इसका मतलब कोई भी जब YouTube पे जाता है और कुछ चीज़ सर्च करता है तो उसे जो वीडियोस दिखते हैं वो उस सर्च टर्म की वजह से दिखते हैं। तो ये जो सर्च टर्म है आपको आपके Description में मेंशन करने हैं। Description में आप आपके बाकी के सोशल मीडिया के लिंक्स भी इंक्लूड कर सकते हो और हमेशा ये करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ। आप इसमें डिफॉल्ट एलिमेंट्स ऐड कर सकते हो जो कि हर वीडियो के लिए ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे। इस चीज़ के लिए आपको सबसे पहले नेविगेट करना है YouTube स्टूडियो पे, फिर जाना है आपको सेटिंग्स पे और वहाँ पे अपलोड डिफ़ॉल्ट्स। यहाँ आप रिकरिंग डिटेल्स जैसे कि अपने सोशल मीडिया लिंक्स, प्लेलिस्ट और बिजनेस क्वेरीज के लिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स कर सकते हैं और वो हर वीडियो के लिए ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं tags के बारे में। Tags जो है ना वो काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले कर सकते हैं। मेरा ये जो पिंटरेस्ट वाला वीडियो है, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये पूरी तरीके से उठा tags की वजह से। ये मेरे चैनल का थर्ड वीडियो था और इसी वीडियो ने आज तक मुझे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू दिया है। वैसे बात की जाए तो 0.1% एडवांटेज भी हेल्प करता है। दूसरे क्रिएटर्स क्या क्या tags यूज़ कर रहे हैं इसे जानने के लिए आप ट्यूब बडी या फिर विड I Q use कर सकते हो। ये इंस्टॉल करने से आपको जो दूसरे क्रिएटर्स जो है जो टैग डाल रहे हैं वो आपको दिखेंगे। और आज के ज़माने में एडवांस एआई टूल्स की कमी नहीं है, तो चैट जीपीटी यूज़ करके आप बहुत ही अच्छी तरीके से बहुत ही रेलिवेंट tags आपके वीडियो के लिए ईजिली जनरेट कर सकते हो। लेकिन याद रखिए 2023 में आपका जो tags का रेलिवेंस है वो काफ़ी कम हो गया है, तो पूरी तरीके से tags पे डिपेंडेड मत रहना। तो अब आपको तीनों चीज़ों के बारे में काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि आपको titles, Description और tags कैसे डालने हैं। लेकिन क्या परफेक्टिंग SEO से व्यूज़ आएंगे? जवाब थोड़ा मिक्स है। SEO video रैंकिंग में हेल्प करता है, लेकिन ये वही एक गेम नहीं है। व्यूअर रिटेंशन, CTR और एवरेज व्यू ड्यूरेशन भी मैटर करता है, क्योंकि YouTube व्यूअर्स को अपने प्लेटफॉर्म पर रखने को प्रायोरिटाइज करता है। इसेंशियली आप फोकस कर सकते हो एंगेजिंग कंटेंट क्रिएशन में, कंपेलिंग titles और थंबनेल्स पर। देखो आपको one step at a time लेना है। एंड तब तक के लिए चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। कमेंट्स में लिख के बता दो कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है।